तो गाइस इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि CSC से passenger carrying vehicle, auto और टैक्सी की इंश्योरेंस कैसे करते हैं। अगर आप चाहें तो CSC से किसी भी गाड़ी का इंश्योरेंस कर सकते हैं, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको CSC से three wheeler passenger carrying vehicle auto की इंश्योरेंस करके दिखाएंगे कि ऑटो की insurance CSC से कैसे करते हैं। So let's get start with the video. तो गाइस CSC से ऑटो की इंश्योरेंस करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स ब्राउज़र ओपन करना है। उसके बाद आपको यहाँ टाइप करना है डिजिटल सेवा पोर्टल, ठीक है। तो मैं यहाँ डिजिटल सेवा पोर्टल लिख के सर्च करता हूँ और जैसे ही आप यहाँ डिजिटल सेवा पोर्टल लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने इस तरह इंटरफेस खुल के आ जाएगा। लेकिन यहाँ जो पहला वाला ऑप्शन मिलेगा आपको डिजिटल सेवा पोर्टल, इसमें क्लिक करना है। और जैसे ही क्लिक करेंगे तो CSC का पोर्टल इस तरह से खुल के आ जाएगा। तो आपको पहले यहाँ लॉगिन करना होगा। तो चलिए मैं यहाँ लॉगिन पर क्लिक करता हूँ और लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ CSC ID और पासवर्ड डालना होगा। मैंने यहाँ CSC ID password पहले से ही सेव करके रखा था, इसलिए ऑटोमेटिकली आ गया है। उसके बाद आपको यहाँ कैप्सा कोड डालना होगा। ये जो कैप्सा कोड है, इस कैप्सा कोड को इस बॉक्स में डालना है। तो चलिए मैं कैप्सा कोड डाल देता हूँ। और कैप्सा कोड डालने के बाद आपको यहाँ साइन इन पर क्लिक करना है। तो मैं यहाँ साइन इन पर क्लिक करता हूँ और जैसे ही आप यहाँ साइन इन पर क्लिक करेंगे तो CSC का पोर्टल जो है वो सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएगा। और लॉगिन होने के बाद इस तरह इंटरफेस आपके सामने खुल के आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको यह एक ऑप्शन मिलेगा इंश्योरेंस का, तो आपको यह इंश्योरेंस में क्लिक करना होगा। तो चलिए मैं यहाँ इंश्योरेंस में क्लिक करता हूँ और इंश्योरेंस में क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह इंटरफेस आ जाएगा और नीचे दो ऑप्शन मिलेगा, मोटर कॉम्प्रेसिव और मोटर थर्ड पार्टी। तो मैं फ़िलहाल थर्ड पार्टी इंश्योरेंस करने वाला हूँ, तो यह थर्ड पार्टी मोटर पर क्लिक किया। उसके बाद यह बहुत सारा कंपनी का नाम आ गया है, तो जिस कंपनी से आप इंश्योरेंस करेंगे उसमें क्लिक करना है। तो मैं रिलायंस जनरल इंश्योरेंस से करने वाला हूँ, तो मैंने यहाँ क्लिक here में क्लिक किया और क्लिक here में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ click here to log in with digital Seva connect इसमें क्लिक करना है। और जैसे ही क्लिक करेंगे तो रिलायंस का पोर्टल जो है यह इस तरह से खुल के आ जाएगा। और यह देखिए two wheeler package policy, two wheeler liability, उसके बाद private car package policy, private car third party दिया हुआ है, ठीक है। तो आपको पैसेंजर कैरिंग व्हीकल के लिए नीचे जाना होगा स्क्रॉल डाउन करके और यहाँ एक ऑप्शन मिलेगा पैसेंजर कैरिंग व्हीकल, तो इसमें आपको क्लिक करना है। तो चलिए मैं यहाँ पैसेंजर कैरिंग व्हीकल में क्लिक करता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ कोट पर क्लिक करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ कोट पर क्लिक करता हूँ और कोट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ लायबिलिटी में क्लिक करना है थर्ड पार्टी के लिए। तो मैं लायबिलिटी में क्लिक किया। उसके बाद यहाँ three wheeler passenger carrying vehicle के लिए आपको दो नंबर वाला जो ऑप्शन है motor PCB C one B liability three wheeler less than six, तो इसमें आपको क्लिक करना होगा। तो चलिए मैं यहाँ motor PCB C one B liability three wheeler less than six में क्लिक करता हूँ।
और जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे तो आप दूसरे पेज में पहुँच जाएंगे और आपके सामने इस तरह इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको यहाँ यूज़ पर क्लिक करना है। तो चलिए मैं यूज़ पर क्लिक करता हूँ और जैसे ही आप यूज़ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने दूसरा पेज आ जाएगा और इस तरह इंटरफेस खुल के आ जाएगा, ठीक है। तो पहले आपको यहाँ रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। तो यह देखिए रजिस्ट्रेशन नंबर लिखा हुआ है, तो आपको यहाँ गाड़ी का नंबर डाल देना है। तो चलिए मैं गाड़ी का नंबर डाल देता हूँ। और गाड़ी का नंबर डालने के बाद आपको यहाँ मॉडल वेरिएंट में गाड़ी का मॉडल नंबर सर्च करना है। जैसे कि मेरे गाड़ी जो है Atul auto three wheeler passenger, ठीक है, ये मॉडल नंबर है। तो मैंने अतुल ऑटो सेलेक्ट किया तो अतुल ऑटो का जितने भी गाड़ी है वो यहाँ आ जाएगा। तो मेरा जो गाड़ी है Atul auto three wheeler passenger, तो मैं यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ 3 व्हीलर पैसेंजर, ठीक है। और मॉडल नंबर सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ फ्यूल टाइप में डीजल रखना है, ठीक है। उसके बाद यह सीटिंग कैपेसिटी ऑटोमेटिकली आ जाएगा और पार्ट्स ऑब्लिक रजिस्ट्रेशन डेट में जो भी आपका रजिस्ट्रेशन डेट है वो डाल देना है। और रजिस्ट्रेशन डेट जो है आरसी में मिल जाएगा, यानी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट में। और ये सब डालने के बाद आपको नीचे कैलकुलेट प्रीमियम का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इसमें क्लिक करना है। और कैलकुलेट प्रीमियम में जैसे ही क्लिक करेंगे तो प्रीमियम कितना होगा वो यहाँ आ जाएगा। तो मैं थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करता हूँ और स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यह एक ऑप्शन मिलेगा P A to owner driver. अगर आप चाहे तो इस कवर को ले सकते हैं, अगर नहीं चाहते हैं तो यहाँ से हटा सकते हैं। अगर आप यहाँ से हटाएंगे तो तकरीबन फाइव हंड्रेड रुपीज़ जो है प्रीमियम कम आ जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ से हटा देता हूँ, थर्ड पार्टी में इसकी ज़रूरत नहीं है इतना, ठीक है। हटाने के बाद आपको रिकैलकुलेट प्रीमियम में क्लिक करना है। तो चलिए मैं यहाँ क्लिक करता हूँ और यहाँ क्लिक करने के बाद आपका प्रीमियम जो है वो आ जाएगा। तो आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ देखिए seven thousand four hundred five fifty five rupees आ गया है। तो अपने गाड़ी के हिसाब से प्रीमियम आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ कन्वर्ट में क्लिक करना है और जैसे ही कन्वर्ट में क्लिक करेंगे तो दूसरे पेज में पहुँच जाएंगे और यहाँ कस्टमर का डिटेल्स डालना है, यानी जिसके नाम में गाड़ी है उनका डिटेल्स यहाँ डालना होगा। तो चलिए मैं यहाँ पूरा डिटेल्स डाल देता हूँ। तो पहले यहाँ आपको अपने नाम के हिसाब से M R M R S select करना है, तो मैंने सिलेक्ट किया। उसके बाद यहाँ आपको फर्स्ट नेम डालना है, जो भी आपका फर्स्ट नेम है यहाँ डाल दीजिए। उसके बाद यहाँ आपको मिडिल नेम डालना है, अगर आपका मिडिल नेम नहीं है तो फर्स्ट नेम, उसके बाद डायरेक्ट लास्ट नेम डाल देंगे। तो चलिए मैं यहाँ लास्ट नेम डाल देता हूँ। और लास्ट नेम डालने के बाद आपको यहाँ कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, जैसे date of birth, Aadhaar number, PAN number, passport number. आपको डायरेक्ट स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे आना है, ठीक है। उसके बाद कम्युनिकेशन एड्रेस में एड्रेस लाइन वन पर सी ऑब्लिक ओ यानी केयर ऑफ लिख के आपका पिताजी का नाम डाल देना है। उसके बाद एड्रेस लाइन टू पर यह आपको विलेज, पोस्ट ऑफिस और पी एस ये तीनों चीज़ यहाँ डाल देना है, ठीक है। और ये तीनों चीज़ डालने के बाद आपको यहाँ स्टेट लिखा हुआ है, तो स्टेट में क्लिक करके आपका स्टेट सिलेक्ट करना है। जैसे मैं यहाँ स्टेट में सिलेक्ट करता हूँ आसाम।
असम सेलेक्ट करने के बाद आपको पिन कोड सर्च में कुछ भी डालना, डालने की ज़रूरत नहीं है, आपको यहाँ से डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ से डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करता हूँ। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ टाउन सेलेक्ट करना है, जो भी टाउन है सेलेक्ट कर दीजिए। और टाउन सेलेक्ट करने के बाद यहाँ उस टाउन में जितने भी पिन कोड है अवेलेबल वो यहाँ शो हो जाएगा। तो आपको यहाँ पिन कोड सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको यह कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट यहाँ मोबाइल नंबर डालना है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। मोबाइल नंबर डालने के बाद अगर आप चाहें तो यहाँ ईमेल आईडी दे सकते हैं, अगर नहीं चाहते तो ईमेल आईडी डालने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आपको यहाँ व्हीकल डिटेल्स पर क्लिक करना है। तो चलिए मैं यहाँ क्लिक करता हूँ व्हीकल डिटेल्स पर। और व्हीकल डिटेल्स पर क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। उसके बाद यह मैन्युफैक्चरिंग ईयर में जो भी आपका मैन्युफैक्चरिंग ईयर है वो सिलेक्ट करना है। ये आरसी में आपको दिख जाएगा, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो मैन्युफैक्चरिंग ईयर सेलेक्ट करना है। उसके बाद मैन्युफैक्चरिंग मंथ, ये भी आपको आरसी में यानी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट में मिल जाएगा, वो यहाँ से सिलेक्ट करना है। उसके बाद पार्ट्स डेट और रजिस्ट्रेशन डेट सेम डालना है, ठीक है। यानी जो भी आपका रजिस्ट्रेशन डेट है आरसी में आपको मिल जाएगा, वो रजिस्ट्रेशन डेट पार्ट्स डेट और रजिस्ट्रेशन डेट में डाल देना है। उसके बाद आपको यहाँ इंजन नंबर डालना है। इंजन नंबर ये भी आपको आरसी यानी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट में मिल जाएगा। तो इंजन नंबर और चेसिस नंबर ज़रा ध्यान से डालना है जब आप डालेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ इंजन नंबर चेसिस नंबर डाल देता हूँ। और इंजन नंबर चेसिस नंबर डालने के बाद आपको यहाँ एक ऑप्शन मिलेगा गेट कवर डिटेल्स, तो यहाँ क्लिक करना है। तो चलिए मैं यहाँ गेट कवर डिटेल्स में क्लिक करता हूँ। उसके बाद आपके सामने इस तरह इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको यहाँ कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट आधार डिटेल्स पर क्लिक करना है। आधार डिटेल्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ अपलोड डॉक्यूमेंट आ जाएगा। तो डॉक्यूमेंट अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है थर्ड पार्टी में, ठीक है। आपको डायरेक्ट प्रीमियम समरी में क्लिक करना है। तो चलिए मैं यहाँ क्लिक करता हूँ। और प्रीमियम समरी में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ सबमिट बटन पर क्लिक करना होगा स्क्रॉल डाउन करके। तो चलिए मैं यहाँ स्क्रॉल डाउन करता हूँ। उसके बाद यहाँ सबमिट बटन में क्लिक करता हूँ। और जैसे ही आप यहाँ सबमिट बटन में क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ एक ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड टू पेमेंट। तो प्रोसीड टू पेमेंट में क्लिक करना है। और प्रोसीड टू पेमेंट में क्लिक करने के बाद आपको पे नाउ पर क्लिक करना है। लेकिन पे नाउ पर क्लिक करने से पहले अगर आपका वॉलेट में पैसा नहीं है तो पैसा ऐड करना है। ऐड करने के बाद पे नाउ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ CSC का पासवर्ड डालना होगा। तो चलिए मैं यहाँ CSC ID का जो पासवर्ड है वो डाल देता हूँ। और पासवर्ड डालने के बाद आपको यहाँ वैलिडेट पर क्लिक करना है। तो चलिए मैं यहाँ वैलिडेट पर क्लिक करता हूँ।
और जैसे ही वैलिडेट पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपको यह वॉलेट पिन डालना है, CSC का जो वॉलेट पिन है वो डाल देना है। तो चलिए मैं यहाँ वॉलेट पिन डाल देता हूँ। और वॉलेट पिन डालने के बाद आपको यहाँ पे पर क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे पर क्लिक करता हूँ और जैसे ही पे पर क्लिक करेंगे तो पेमेंट जो है वो सक्सेसफुल हो जाएगा और यह पॉलिसी नंबर भी आ जाएगा। ठीक है, तो आपको यह पॉलिसी नंबर पर क्लिक करना है। तो चलिए मैं यहाँ पॉलिसी नंबर पर क्लिक करता हूँ और पॉलिसी नंबर पर क्लिक करने के बाद यहाँ आपको सेव फाइल में क्लिक करके ओके में क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप ओके में क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड फोल्डर में जो है डाउनलोड हो जाएगा पॉलिसी। तो आप यहाँ से प्रिंट आउट कर सकते हैं। तो गाइस इस तरह से जो है आप CSC से three wheeler passenger carrying vehicle यानी ऑटो और टैक्सी का इंश्योरेंस कर सकते हैं। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो ज़रा सा पसंद नहीं हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। और हाँ, नीचे कमेंट करके बता दीजिएगा कि नेक्स्ट वीडियो में किस गाड़ी का इंश्योरेंस करके आपको दिखाना है। ठीक है, तो thanks for watching this videos and always keep smiling.